हमारी बेटी जब साढ़े सात महीने की थी, तब से दस महीने से जर्मन चाइल्ड सर्विस के कस्टडी में है और हम सिविल कस्टडी केस लड़ रहे हैं जिसमें काफ़ी समय लग रहा है। इसलिए हम इंडियन गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारी बेटी को इंडिया रिपाट्रेट किया जाए अपने रिलेटिव्स के पास। उस समय क्या हुआ था वो हम बताना चाहते हैं।
सेवनटीन सितंबर 2021 को मैंने मेरी बेटी के डायपर में ब्लड देखा। फिर हमने तुरंत ही मिडवाइफ को कांटेक्ट किया, फिर बेटी को पीडियाट्रिशियन के पास हम लेके गए। फिर पीडियाट्रिशियन ने बेटी को चेक करके बोला कि सब ठीक है, कोई एक्टिव ब्लीडिंग नहीं है, बेटी ठीक है, पर बेटर एक बार आप हॉस्पिटल में चेक करवा लो। फिर हम बेटी को लेके हॉस्पिटल में गए। वहाँ पे चार पांच डॉक्टर इंक्लूडिंग सर्जन ने चेक किया। सबने बोला कोई एक्टिव ब्लीडिंग नहीं है, बेटी नॉर्मल है, कोई टेंशन की बात नहीं है, आप बेटी को लेके वापस घर जा सकते हो, कुछ इमरजेंसी हो तो आप आ सकते हो। फिर हम दो दिन बाद 21 सितंबर 2021 को वापस फॉलोअप चेकअप के लिए गए और जब फॉलोअप चेकअप के लिए गई तो डॉक्टर ने चेक करके बोला कि बेटी को जेनिटल एरिया में टेयर है और इसको स्टिचेस लेने पड़ेंगे। सब डॉक्टर्स ने जर्मन में बातचीत की और बोला कि नहीं, स्टिचेस तो लेने पड़ेंगे। फिर हमने बोला ठीक है, जो भी है, जो जैसे डॉक्टर बोले वैसे करेंगे। बाद में रात को बेटी को हॉस्पिटल में ही रखा गया। कोविड की वजह से एक ही पर्सन अलाउ था, तो मैं बेटी के साथ हॉस्पिटल में रुकी हुई थी। डॉक्टर हमको बाद में रात को नहीं मिले कि हम उनको कुछ पूछ पाए। फिर दूसरे दिन डॉक्टर्स की टीम, चाइल्ड सर्विसेज की टीम ने हमको बात करने के लिए बुलाया। उन्होंने पहले हमको बोला कि हमको इसमें पुलिस को भी इन्वॉल्व करना पड़ेगा। तो हमने बोला ठीक है, हमको कुछ समझ में नहीं आया कि ये क्या बोलना चाह रहे हैं। बोला ठीक है। फिर उन्होंने हमको पूछा कि आपको क्या लगता है कि बेटी को इस जगह पे चोट कैसे लग, लगी हुई हो सकती है। सो वो टाइम पे हमको भी नहीं पता था क्या हुआ है। सो हमने भी अंदाज़ा लगाया कि शायद बेटी को जब बिना डायपर पे के रखा हो तब वो किसी चीज़ पे, किसी खिलौने पे गिर गई और चोट लगी हुई हो सकती है। या तो हमने पूछा कि हमने बेटी को साफ क्लीन करते समय उसको चोट लगी हुई हो सकती है। फिर उन्होंने बोला कि ठीक है, जब तक मेडिकल रिपोर्ट आएंगे उसके बाद ही वो कुछ बता पाएंगे। फिर तब male Urdu speaking Pakistani translator था, आ, आ, वो हमको इंजरी के बारे में बताने की कोशिश कर रहा था, पर शर्म के कारण या हिचकिचाहट के कारण वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था। सिर्फ हमको इतना समझ में आया था कि बेटी को सीरियस इंजरी है, वो तो एनीवे स्टिचेस लिए तब भी समझ में आ गया था कि सीरियस इंजरी है।
इसलिए हम इंडियन गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमारी बेटी को इंडिया रिपाट्रेट किया जाए अपने रिलेटिव्स के पास।
Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.